Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और ECMAScript की इस वीडियो में बात करने वाले हैं डिफ़ॉल्ट पैरामीटर की। सो डिफ़ॉल्ट पैरामीटर क्या होते हैं इसको हम थ्योरेटिकली देखेंगे, इसका एग्जांपल भी बनाएंगे और लास्ट में एक interview question भी रहेगा। सो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। इसका एक रीज़न ये भी है क्योंकि ECMAScript के जितने भी वर्जन हैं सबके ऊपर मैं वीडियोस बनाने वाला हूँ, चाहे वो सिक्स सेवन एट नेक्स्ट जो भी हो सबके ऊपर, और सबका कोड भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से मिल जाएगा। सो, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि डिफ़ॉल्ट पैरामीटर्स क्यों यूज होते हैं। बेसिकली फंक्शन के अंदर यूज होते हैं। जब फंक्शन में कोई पैरामीटर पास नहीं करते हैं तो उसको हैंडल करने के लिए यूज होते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगा। और ये कौन से वर्जन के अंदर आए थे? ये आए थे ECMAScript 6, यानी कि ECMAScript 2015 जिसको वर्जन कहते हैं, उस वर्जन के अंदर ये अवेलेबल मिले थे और ये वीडियो का टाइटल के अंदर भी आपको मिल जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने छोटा सा एक HTML वाला काम कर लिया है, बट ECMAScript का मैंने कुछ भी काम नहीं करा, वो करेंगे भी। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे कॉपी पाथ करेंगे सबसे पहले, और अब जाएंगे ब्राउजर में, यहाँ पे जाके हम लोग बेसिकली कर देंगे कंट्रोल we, यहाँ पे ओपन हमारा हो गया। कंसोल ओपन करेंगे बिकॉज जितना भी रिजल्ट मिलेगा हमें हमारा कंसोल में ही मिलेगा। और अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक स्क्रिप्ट टैग बनाता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं बेसिकली एक फंक्शन लिखता हूँ, और फंक्शन का नाम मैं कुछ भी नाम रख सकता हूँ। अभी के लिए मैंने रख दिया ऐड, बाद में अलग फंक्शन के नाम भी रख लेंगे, अभी के लिए ऐड रख दिया मैंने, राइट। और इसके अंदर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, रिटर्न करता हूँ बेसिकली टेन प्लस ट्वेंटी, राइट। कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल छोटा सा फंक्शन है। और मैं यहाँ पे कर सकता हूँ बेसिकली कंसोल डॉट वॉर्न, और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ ऐड। इससे क्या होगा, जब मेरा फंक्शन एग्जीक्यूट होगा तो इसका रिजल्ट मुझे यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे मैं ट्वेंटी कर देता हूँ, बेसिकली क्लीन रिजल्ट मिलेगा। तो रिजल्ट आने वाला है हमारा यहाँ पे थर्टी, राइट। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब क्लियर है। अब देखो मैं इसको थोड़ा डायनेमिक बनाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे कैसे पास कर सकता हूँ, मैं यहाँ से वैल्यूज पास कर सकता हूँ। लेट से मैं यहाँ पे पास करता हूँ टेन और ट्वेंटी, राइट। और अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ए कोमा बी, और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ए प्लस बी कर सकते हैं, दैट्स नॉर्मल। और उसके बाद ही देखो इसका फायदा क्या होगा कि हम जितनी मर्जी यहाँ पे वैल्यूज चेंज कर ले, टेन इन टेन प्लस टेन कर सकते हैं, टेन इन टेन प्लस ट्वेंटी कर सकते हैं, तो सारे के सारे हमें रिजल्ट हमारे यहाँ पे मिल रहे हैं, that's great. But let's say अभी आपके साथ ऐसा हो गया कि आप एक वैल्यू को नहीं पास करना चाहते, आपके पास एक ही वैल्यू है, एक वैल्यू हो सकता है इस फंक्शन के अंदर ही हो या फिर आपको नहीं पता हो, तो आप कैसे करोगे। लेट से मैं यहाँ से अभी के लिए ऊपर वाले फंक्शन को मैं कमेंट करता हूँ और यहाँ पे लिख दे, कुछ भी नहीं लिखता हूँ, एक ही पैरामीटर पास करता हूँ। और अब मैं यहाँ पे रिजल्ट देखता हूँ तो क्या मिलेगा मुझे यहाँ पे, N A N, N A N का मतलब होता है नॉट अ नंबर, क्योंकि हम एडिशन कर रहे हैं बट बी इसके अंदर अवेलेबल ही नहीं है।
सो ऑलराइट, तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम एक पैरामीटर की डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे सकते हैं। डिफ़ॉल्ट वैल्यू कैसे, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे टेन पास करूंगा और अब टेन प्लस टेन इसका रिजल्ट हो जाएगा बेसिकली ट्वेंटी। ये देखिए इस तरीके से, राइट। ऑल राइट, तो क्या हम एक ही फंक्शन की वैल्यू को डिफ़ॉल्ट दे सकते हैं? नहीं, आप जितने मर्जी दे लो। जैसे कि सी, सी को मैंने वैल्यू दे दी थर्टीन और यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ थर्टी, यहाँ पे सी पास कर देता हूँ। सो जो आपको इसकी वैल्यू मिलेगी आपकी, अब टोटल होके मिल जाएगी आपको fifty, right. Ten plus ten plus thirty, right. So fifty आपको इसकी वैल्यू मिल गई है। So this is one thing. अब सेकंड चीज क्या हो सकती है, वो ये कि मैं यहाँ पे वैल्यू की जगह पे क्या फंक्शन भी पास कर सकता हूँ? बिल्कुल, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या आप लोग डिफॉल्ट पैरामीटर में एक फंक्शन पास कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। मैं यहाँ पे फंक्शन बनाता हूँ, लेट्स से, और इस फंक्शन का नाम मैं रखता हूँ सम वैल्यूज, सम वेल कर देता हूँ, कुछ भी नाम रख लो, क्या ही फर्क पड़ रहा है। और यहाँ पे मैं इसके अंदर डायरेक्टली रिटर्न कर देता हूँ, लेट से मैंने रिटर्न कर दिया हंड्रेड, राइट, कुछ भी वैल्यू कर दो। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे करना है सम वेल और इसको एग्जीक्यूट कर देना है, राइट। अब इसकी आपकी वैल्यू आ जाएगी टेन प्लस टेन ट्वेंटी और इसकी वैल्यू हंड्रेड, वन ट्वेंटी इसका रिजल्ट आ जाएगा। सो लेट्स चेक here, ये देखिए वन ट्वेंटी इसका रिजल्ट आ गया है। सो, क्या हम लोग नंबर्स ही पास कर सकते हैं? जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं कि आप नंबर्स ही पास कर सकते हो, आप कुछ भी इसके अंदर पास कर सकते हो जो भी आपको ठीक लगे। लेट से कि आप इसके अंदर uh, कुछ नॉर्मल वैल्यूज पास करना चाहोगे, जैसे एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, जस्ट uh, आप A plus B plus C, अब ठीक है मैं इसी तरीके से नॉर्मली लिख रहा हूँ, राइट। और यहाँ पे इसके अंदर से आप नॉर्मल वैल्यूज भेज रहे हो, लेट्स लेट्स से लास्ट, इसके अंदर आपने भेज दिया मिडल और इसके अंदर आपने भेज दिया फर्स्ट, राइट। और अब आप इसको एग्जीक्यूट करवाते हो, सो आपको यहाँ पे मिल गया फर्स्ट, मिडल, लास्ट। थोड़ा सा अगर आपको स्पेस वगैरह देना है तो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हो इस तरीके से स्पेस वगैरह देके, राइट, इस तरीके से। और जब भी आप ऑलराइट, सो आपको ये दोनों साइड लिखना पड़ेगा, प्लस इधर भी और इधर भी। तो अब आपका क्या होगा, बेसिकली थोड़ा सा स्पेस मैनेज हो जाएगा, फर्स्ट मिडल लास्ट, इस तरीके से, राइट। सो इस तरीके से आप बेसिकली आप चाहो तो स्ट्रिंग पास कर लो या फिर नॉर्मल नंबर पास कर लो, जो भी आपको ठीक लगे आप इस तरीके से पास कर सकते हो, फंक्शन भी पास कर सकते हो, दैट्स ग्रेट। ऑल राइट, तो मैं इसको थोड़ा सा भी सिंपल करता हूँ, इसको मैं रहने देता हूँ बिकॉज हो सकता है आप लोग जो काम कर रहे हो वो जो गिटहब से कोड लोगे इसको आप उसमें आपकी जरूरत पड़े। तो मैं एक फंक्शन लेता हूँ, यहाँ पे फंक्शन का नाम है यहाँ पे मेन, मेन एक फंक्शन ले लेता हूँ और इसके अंदर दो पैरामीटर रहेंगे basically, a comma b, right. और बी के अंदर मैं यहाँ पे अगर मेन फंक्शन ही पास कर दूँ, राइट, और यहाँ पे मैं रिटर्न कर दूँ ए प्लस बी और यहाँ पे मेन कॉल करूँ, राइट। मैंने यहाँ पे मेन ही कॉल करा और उसके पैरामीटर में मेन ही पास कर दिया, तो इसका आउटपुट क्या आएगा, राइट। सो आपको ये इसका आंसर देना है और कैसे देखोगे, चाहो तो आप ये वाला कोड गिटहब से ले लो, इसको एग्जीक्यूट करके देखो अपने लोकल पीसी के ऊपर, इसका आंसर कमेंट करो। कमेंट नहीं भी करना चाहते तो एटलीस्ट पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट चीज़ है ये वाली, right. So thanks for watching this video और चैनल को सब्सक्राइब आप कर ही लेना। कुछ क्वेरी हो तो मेरे से पूछ लेना कमेंट बॉक्स के अंदर। Bye bye, take care, God bless you.